सो हेलो फ्रेंड्स, आ गए हम अपने वीडियो के साथ। आज की इस वाले वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ कुछ इस टाइप का photo editing. अगर आपको भी इस तरह का photo editing सीखना है तो वीडियो को एंड तक देखिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग फोटो रूम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। फोटो रूम एप्लीकेशन ओपन हो जाने के बाद स्टार्ट फ्रॉम फोटो में हम लोग क्लिक करेंगे। उसके बाद एक फ़ोटो को सिलेक्ट करेंगे और ये इसका बैकग्राउंड ऑटोमेटिक कट कर देगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग ट्रांसपेरेंट में क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों ट्रांसपेरेंट में क्लिक करने के बाद कुछ सेकंड वेट करना होगा, तो हम लोग वेट कर लेते हैं। उसके बाद इस वाले आइकन पे क्लिक कर देंगे दोस्तों। यहाँ पर क्लिक करने के बाद सेव टू गैलरी में हम लोग फ़ोटो को सेव कर लेंगे। फ़ोटो सेव हो चुका है। उसके बाद गैलरी से इसको हम लोग ऑटोडेस्क एप्लीकेशन में हम लोग सेंड करेंगे।
तो दोस्तों Autodesk एप्लीकेशन में ओपन हो जाने के बाद सिंपली दोस्तों आपको इस वाले आइकन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद इंपोर्ट इमेज में क्लिक करके एक बैकग्राउंड को ऐड करेंगे। तो मैं जल्दी से बैकग्राउंड को ऐड कर लेता हूँ। बैकग्राउंड का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमारा बैकग्राउंड ऐड हो चुका है। उसके बाद इसको पूरे फोटो में इस प्रकार से लगा लेंगे। उसके बाद इस राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको इस लेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा और बैकग्राउंड को नीचे लाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, दोबारा आपको लेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद इस वाले लेयर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस वाले आइकन पर क्लिक करके ट्रांसफॉर्म में क्लिक करेंगे और फोटो को बैकग्राउंड के हिसाब से सेट कर लेंगे। तो मैं कर लेता हूँ। सेट हो जाने के बाद राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग पेंसिल वाले आइकन पर चल जाएंगे। उसके बाद एक ब्रश को सेलेक्ट करेंगे। इस वाले ब्रश को सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों। इस वाले ब्रश को सेलेक्ट करने के बाद इसको नीचे से हल्का हल्का इरेज करेंगे। तो मैं करता हूँ, आपको भी इस तरीके से कर लेना होगा। तो दोस्तों इरेज हो जाने के बाद सिंपली दोस्तों आपको इस वाले आइकन पर क्लिक करके इंपोर्ट फोटो में जाके एक पीएनजी को ऐड कर लेना होगा। पीएनजी ऐड हो जाने के बाद इसको इस प्रकार से सेट करेंगे। उसके बाद राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे दोस्तों। उसके बाद दोबारा इंपोर्ट में जाके एक पीएनजी को ऐड करेंगे। इस वाले पीएनजी का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों हमारा बैकग्राउंड चेंज हो चुका है। उसके बाद दोस्तों हम लोग फेस को स्मूथ करेंगे। अगर दोस्तों आपको नहीं पता है कि फेस को स्मूथ कैसे किया जाता है तो मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से देख सकते हैं और सीख भी सकते हैं। तो मैं जल्दी जल्दी से कर लेता हूँ फेस को स्मूथ। तो दोस्तों मैंने पूरे अच्छे तरीके से फेस को स्मूथ कर लिया हूँ, आपको भी इस तरीके से पूरे फेस को स्मूथ कर लेना होगा। उसके बाद दोस्तों इस फोटो को हम लोग सेव कर लेंगे गैलरी में। गैलरी में सेव हो जाने के बाद सिंपली दोस्तों इस फोटो को हम लोग सेंड करेंगे लाइटरूम एप्लीकेशन में। लाइटरूम एप्लीकेशन में ओपन हो जाने के बाद सिंपली दोस्तों आपको इस लाइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद इसका एक्सपोजर को हम लोग इतना इंक्रीज़ करेंगे और कॉन्ट्रास्ट को माइनस करेंगे और हाईलाइट का भी माइनस करेंगे और शेडो को इंक्रीज़ करेंगे 84 तक। उसके बाद इसका वाइट को भी इंक्रीज़ करेंगे और ब्लैक को माइनस करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना होगा। उसके बाद कलर में क्लिक करेंगे। कलर में क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको मिक्स में आ जाना होगा और रेड का सेचुरेशन को हल्का सा इंक्रीज़ कर देंगे।
उसके बाद ऑरेंज में आ जाएंगे, ऑरेंज का सेचुरेशन को माइनस करेंगे और इसका ल्यूमिनेंस को इंक्रीज करेंगे। येलो में, येलो में इसका सेचुरेशन को इंक्रीज करेंगे और ग्रीन में भी इसका सेचुरेशन इंक्रीज करेंगे। और आप येलो या ग्रीन रखना चाहते हैं आपके हिसाब से रख सकते हैं, तो मैं ग्रीन रखता हूँ। उसके बाद दोस्तों हम लोग इस वाले कलर में आ जाएंगे। इस वाले कलर में आके जीन्स का कलर हम लोग चेंज कर देंगे। आपका जीन्स का कलर जो भी है आपको इस प्रकार से चेंज कर लेना होगा। बाकी कलर को आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। उसके बाद डन पे क्लिक कर देंगे। डन पे क्लिक करके इफेक्ट में आ जाएंगे और इसका विग्नेट को हल्का सा माइनस करेंगे। उसके बाद डिटेल में जाएंगे और शार्पनेस को इंक्रीज़ करेंगे, मास्किंग को भी हल्का सा इंक्रीज़ कर देंगे। उसके बाद नॉइज़ को भी इंक्रीज़ करेंगे, कलर नॉइज़ को भी हल्का सा इंक्रीज़ करेंगे और स्मूथ को फुल कर देंगे। तो हमारा फेस भी स्मूथ हो चुका है। आप इसका बिफोर एंड आफ्टर देख सकते हैं, काफ़ी औसम बन चुका है। उसके बाद दोस्तों हम लोग फ़ोटो का और एचडी बनाएंगे। एचडी बनाने के लिए फ़ोटो का हम लोग सिंपली शेयर करेंगे स्नैपसीड एप्लीकेशन में। फ़ोटो स्नैपसीड एप्लीकेशन ओपन हो जाने के बाद सिंपली दोस्तों आपको इस टूल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। टूल वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद ट्विन इमेज में जाना होगा। ट्विन इमेज में जाने के बाद इसका एम्बियंस को हम लोग इंक्रीज़ करेंगे लगभग 16 तक। उसके बाद इसका शेडो को भी इंक्रीज़ करेंगे लगभग 10 तक। उसके बाद राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोबारा टूल में जाएंगे हम लोग दोस्तों। टूल में जाने के बाद सिलेक्टिव में जाएंगे और जहां आपका ब्लैक पार्ट है उसको यहां पर रख के इसका ब्राइटनेस को इंक्रीज़ कर देंगे। तो मैं कर लेता हूं, आपको भी इस तरीके से कर लेना होगा। और इसको हैंड पे भी कर सकते हैं, तो मैं हैंड पे भी कर लेता हूँ।
दोस्तों आप इसको कहीं पर भी यूज़ कर सकते हो, जैसे पैर में, हैंड में या फेस में। तो मेरा जहाँ जहाँ ब्लैक ब्लैक है वहाँ पर इसका ब्राइटनेस को इंक्रीज़ कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों बताता हूँ आपको क्या करना होगा।
तो दोस्तों उसके बाद आपको कुछ नहीं करना होगा, photo editing हमारा कंप्लीट हो चुका है। अगर दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उससे फ़ायदा आपको ये होगा जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचेगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।